नमस्कार आप देख रहे हैं पाइनेर हर्याना और मैं हूँ आपके साथ ओनिका महेश्वरी यूक्रेन रूस युद्ध के बीच पेट्रोलियम पदार्थों की बढ़ती कीमतों के बीच एक मार्च को लपीजी सिलिंडर के नए रेट जारी कर दे गए सिलिंडर के रेट में 105 रुपे का बड़ा इजाफा हुआ ये जाफा कमर्शल सिलिंडर में किया गया है इसलिए घरेलू गैर उपभोगताओं के लिए परिशानी नहीं भड़ी है लेकिन घरेलू उपभोगताओं के लिए भी विधासभा चुनाव के बाद आफ़त आ सकती है और कहा जा रहा है कि 7 मार्च के बाद घरेलू एलपीजी सिलिंडर भी महंगे हो जाएंगे आपको बता दे कि 6 अक्टूबर 2021 के बाद से घरेलू एलपीजी सिलिंडर के दा में कोई बड़ोत्री या कटोती नहीं हुई जी हाँ ना तो ये सस्ता हुआ है और ना ही महंगा लेकिन इस दौरान कच्चे तेल की कीमते 102 डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से महंगी हो गई है कमर्शिल सिलिंडर की कीमतों में पिछले कुछ महीनों से अच्छा खासा बदलाव देखने को मिला है राश्ट्रे समाचार पत्र पाइनेर हर्याना पढ़ने के लिए डाउनलोड करें हमारी वेबसाइट पर प्रकाशत ई-पेपर दिन भर की तमाम छूटी बड़ी खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चानल को वीडियो को लाइक, शेयर और कॉमेंट करना ना भूले